नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Gall Bladder surgery के बाद कैसा खाना खाना चाहिए। Gall Bladder के हम बहुत प्रकार के ऑपरेशन करते हैं, फिर भी लोगों का बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि क्या ऑपरेशन के बाद हमारी डाइट चेंज हो जाएगी और क्या हमें हमेशा ही कुछ डिफरेंट खाना खाना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है। लॉन्ग टर्म में आप वो सब खा सकते हैं जो एक नॉर्मल लोग खाते हैं, लेकिन ऑपरेशन के पहले कुछ दिन बॉडी में कुछ चेंजेस होने की वजह से हो सकता है कि आपको थोड़ा खाने में बदलाव करना पड़े। ऑपरेशन के बाद कुछ चेंजेस आते हैं, जैसे ऑपरेशन इटसेल्फ एक बॉडी में स्ट्रेस होता है, उसके अलावा बाहर रहना, हॉस्पिटल में रहना, इससे भी आपको दिक्कत होती है। और जो ऑपरेशन की वजह से हम दवाइयाँ दे रहे हैं उससे भी पेट में कुछ एसिड बनता है, जिसकी वजह से भी खाने में आपको चेंजेस करने पड़ सकते हैं। तो यूजुअली हम एडवाइस करते हैं कि ऑपरेशन के दिन, यानी कि अगर आज सुबह ऑपरेशन हुआ है तो शाम को हम कुछ लिक्विड डाइट देते हैं, जैसे पानी, नारियल पानी, लाइट सूप्स ऐसे। इसके बाद हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग पेशेंट से चेक करके उसे बताते हैं कि अगर सब ठीक चल रहा है देन आप सेमी सॉलिड डाइट स्टार्ट कर सकते हैं। यानी कि पहले दिन कुछ हल्का खाना लीजिए, जैसे दलिया, खिचड़ी, दूध पत्ती टाइप, चाय के साथ हल्का बिस्किट, ये सब आप ले सकते हैं। कोशिश कीजिए कि खाना अच्छा न्यूट्रिशंस हो, जो सीजनल वेजिटेबल्स हैं उन्हीं को यूज़ कीजिए और जो सीजनल अच्छे फ्रूट्स हैं वो यूज़ कीजिए। पहले कुछ दिन एक टाइम में पेट भर कर ना खाइए, यानी कि जैसे हम यूजुअली ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर करते हैं, तो इसके अलावा आप दिन में एटलीस्ट पाँच बार थोड़ा-थोड़ा करके खाइए, ताकि एक ही टाइम में पेट के ऊपर ज़्यादा लोड ना पड़े। जो डाइजेस्टिव प्रोसेस है वो स्लो होने की वजह से वो आराम से वो उसे पचा पाए। At least try to have six, five to six meals in a day. अगर आपको पहले कुछ दिन ऑयली फूड डाइजेस्ट करने में दिक्कत आ रही है तो आप ऑयल थोड़ा कम कर सकते हैं और स्पाइसेस या मसाला, इस सब चीज़ों को भी पहले कुछ दिन कम रखिए, क्योंकि ज़्यादातर हॉस्पिटल्स पहले कुछ दिन आपको कुछ दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करेंगे, उसकी वजह से भी आपका डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा डिस्टर्ब रह सकता है। कुछ लोगों को नॉर्मल डाइट पे वापस आने में तीन से चार हफ्ते लग जाते हैं, जैसे कि जिनकी एज ज़्यादा है या किसी और फैक्टर की वजह से उन्हें डाइजेशन में प्रॉब्लम आती है, तो वो धीरे-धीरे अपनी डाइट चेंज करके नॉर्मल डाइट पे वापस आ सकते हैं। सो बेसिकली ध्यान रखना है कि पहले कुछ दिन आप लाइट खाना खाइए, उसमें ऑयल और मसाला और स्पाइसेस बहुत कम कर रखिए, और जैसे जैसे आपको लगे कि आप ठीक फील कर रहे हैं आप नॉर्मल डाइट पे वापस आ सकते हैं। Thank you.